हेलो दोस्तों मैं हूँ नवीन और स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों सैमसंग ने पिछले साल जुलाई में गलेक्सी टैब S6 लाँच किया था अब कमपनी ने इस टैब का सस्ता वर्जन लाँच कर दिया है जी हाँ दोस्तों इसे गलेक्सी टैब S6 लाइट नाम से पेस किया गया है अब यह टैब कमपनी की अफिसल वेबसाइट पर भी लिश्टेड है गलेक्सी टैब S6 लाइट में कई धासो फीचर्स मौझूद है इस टैब में यूनि बॉडी मेंटल डिजाइन के साथ साथ 10.4 इंच की FHD स्क्रीन दी गई है जिसका रिजुलेशन 2.0.0 है हलाकि यह डिस्पले रेगुलर टैबलेट S6 वेरियंट से 0.1 इंच छोटा है कमपनी ने टैब की कीमत का खुलासा नहीं किया है लेकिन टैब S6 लाइट वर्जन होने के चलते यह रेगुलर वेरियंट से सस्ता होगा दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको से छोटी से रुपश्ट है कि अगर आप लोग चनल पे नहीं हो तो चनल को सब्सक्राइब करके बल आइकन को प्रेस कर लेना तकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन पहुस्ती रहे दोस्तों इस टैब में OctaCore प्रोसेसर का इस्तमाल किया गया है जो 2.3 GHz की Maximum Clock Speed के साथ आता है कंप्री ने यह साफ नहीं किया है कि टैब में किस तरह का चिपसेट का इस्तमाल किया गया है दोस्तों Samsung के इस टैब में 4GB की RAM के साथ दो स्टोरेज ओप्सन दिये गया है इसे 64GB और 118GB स्टोरेज ओप्सन के साथ खरीदा जा सकता है टैब का regular variant 6GB और 118GB ओप्सन के साथ आता है बात करें टैब S6 की तो टैबलेट में 10.5 इंची की Super AMOLED डिस्पले दी गई है और डिवाइस में 118GB का internal storage तथा 6 और 8GB RAM के दो विकल्प मिल रहे है दोस्तों डिवाइस में under display fingerprint sensor दिया गया है और 7040 mh की battery तथा S Pen को भी सामिल किया गया है दोस्तों हम इसमें S Pen का भी इस्तमाल कर सकते हैं जो 0.35 mh cell के साथ आता है और दोस्तों टैबलेट में connect करने पर यह wireless charge भी हो जाता है दोस्तों S Pen को 10 मिनट तर चार्ज करने के बाद यह 10 घंटे तक उपयोग में लाया जा सकता है दोस्तों Galaxy Tab S6 में connectivity के लिए Bluetooth 5.0, Wi-Fi और LTE जैसे features देखने को मिल जाते हैं टैब में 3.5 mm jack भी मुझूद है और दोस्तों टैब में AKG speaker Dolby Atmos के साथ दिये गया है जिससे यूजर को बहतर sound output सुनने को मिलता है तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही या फोन आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पॉस्ट किरा है तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों